मानने मंत्री जी मानने मंत्री जी उपादक्स महोदय यह जो बील मेरे साथी स्री किसन रेडी जी ने सभागरू के समक लेकर आए उस पर पक्स और उपक्स की काफी सदस्यों ने इसकी चर्चा में हिस्सा लिया है होना तो यह चाहिए था कि आतंकवाद के खिलाब यह जो बील है इसके लिए इस सदन के अंदर उने नी मीटी होती एक वाक्यता होती एक सोच होती तो देश भर के अंदर एक अच्छा मेसेज जाने की संभाव ना थी काफी मुद्दे खड़े करे हैं और मैं सारे मुद्दों का एक एक करकर उट्टर दूँगा उपसभावती महोदे सबसे पहले कहा कि अनलॉफूल एक्टिविटी के विरोध के एक्ट में बहुत सारे केस है बहुत सारे केस लंबीत है सजावों का प्रमाण बहुत कम है इस प्रकार के उल्ले काफी सदस्यों ने किये माने सदस्ये कपिल सिबल जी से शुरुवात होकर अंतितक ये बात होती नहीं मैं थोड़ी सपष्टता आपके माध्यम से इस गुरूर के सदस्यों के सामने नहीं रखना चाता हूं सभापती मोहदय किनोंने दो आंक्रे मिक्स अप करके सदन के सामने रखें यह एक्ट राज्य भी इस्तेमाल कर सकते हैं और केंडर की एजंसी एन आ ये भी इस्तेमाल कर सकते हैं और जो टोटल आंक्ड़े दे दिये उन्होंने हर राज्य के आंक्ड़ा भी इसमें समाई थे नाइए के आंक्ड़ा भी समाई थे तो मैं थोड़क सीर निर अलग करना चाहता हूँ सभापती महोदे मैं सबसे पहले सदन के सभासदों के सामने एनाइए के आंक्ड़े रखना चाहता हूँ 31 साथ 2019 तक एनाइए ने कुल 278 मामले एक आनून के अंतरगत रजिस्टर किये 278 मामलों में से 204 मामलों में आरोपत्र दाइर किया गया है और कुल 54 मामलों में अब तक फैसला आया है और 54 में से 48 मामलों में सजा हूँ तो सजा का दर 91 प्रतिसत है और मैं घर्व के साथ कहना चाहता हूँ सभापती मोहदे दुनिया भर की सभी एजन्सियों में सजा का दर अपनी एनाइए का सबसे ज्यादा है कुल 221 आरोपियों को सजा हूई है और 92 आरोपियों को अदालत ने दोस्मुक्त किया है और जो चार्च सीट करने का मामला है उसमें भी एक जून 2014 से उननीस तक जुलाई तक 198 में से 131 मामलों में चार्च सीट भी दायर कर दिया गया है इसलिए धलिल किसी भी तरह से तर्थ संगत नहीं है कि ये कानून का सिर्फ बनाने की प्रक्रिया होती है इसका उप्योग आतांक वाद को रोकने के लिए नहीं होता है सभापती महोदय जिहादी किसम के केसों में 109 मामले रेजिस्टर कर रही गए वामपंठी उग्रवाद के मामले में 27 मामले रेजिस्टर किये गए नौर्थ इस के अंडर अलग-अलग हत्यारी ग्रूपों के खिलाब 47 मामले रेजिस्टर किये गए खलिस्तानवादी ग्रूपों के उपर 14 मामले रेजिस्टर किये गए और हवाला के लिए 45 मामले रेजिस्टर किये गए और 36 मामले रेजिस्टर किये गए और सभी मामलों में कोट के अंदर 46 करने की प्रक्रिया कानून के तहत हुई है आज तक एक भी किसमें चार्सित न करने के कारण किसी को मुक्ति नहीं मुदे तो यह जो बात कही गई यहाँ पर किये कानून सिर्फ बनाते हैं इसका उप्योग नहीं होता है और आता है कोई कि रोकदाम के लिए इसका कोई उप्योग नहीं तो और कड़ा क्यों करना ये तर्क मुझे लगता है तर्क संगत नहीं है दूसरा कहा गया है कि व्यक्ति को आतंकवादी घोशित करने की जरूरत क्या है सभापती मोहदे ये आतंकवाद के खिलाब जो मामले एनाईय रेजिस्टर करती है वो बिल्कुल जटिल प्रकाल के मामले होते हैं इनके अंदर साक्स मिलने की संभावना एकाम होती है आंतराज्य मामले होते हैं आंतराश्टिय मामले होते हैं और जब एनाईय के अंदर एनाईय एक दर्खास लेकर आती है कानून का उप्योग करकर अभी हम संस्थाओं को आतंकवादी संस्था गोशित कर सकते हैं यह जब करते हैं तो चिदंबरम जी ने कहा कि भई संस्था तो व्यक्ति से बनती है जब संस्था को आप आतंगवादी गोसित करते हो तो व्यक्ति को गोसित करने की जरूरत क्या है मेरा तर्ग भी आतंगवादी व्यक्ति को गोसित करने के लिए यही भी है कि संस्था व्यक इसके लिए प्रूप इकटा करने में और दो साल चले जाते हैं तब तक वातंको आथ फेलाते रहते हैं विचारदारा उनकी फेलाते रहते हैं घटना है करते हैं मैं भी यह कहता हूँ आपके माध्यम से मान्य चिदंबरम साब को कि घटना व्यक्ति नहीं करता और संस्था नहीं करती व्यक्ति करता है मगर कानून की चिद्रों का उप्योग करकर व्यक्तिया नाम बदलते रहते हैं जब संस्थाओं के और करुदान है मन्य वरे से अनिक लोगों ने अपने संस्थाब बंद जैसे ही प्रति बंद लगता है बंद नई दुकान खोली उस पर प्रति बंद लगाओ तिसरी दुकान खोली कब तक प्रति बंद लगाती जब तक व्यक्ति को टेरिश गोसित नहीं करते इनके काम पर इनके इलादों पर चेक ला ना समदो और एकानून आतंकवाद कोई अपने अकले देश की समस्या नहीं है मानेवर आतंकवाद वेश्विक समस्या दुनिया के कई देशों के अंदर आतंकवाद से पिडित सबने अपने अपने कानून बनाए हम तो थोड़ा लेट ही हो गए मानेवर मैं बताना चाहता USA में व्यक्तिक वातंकवादी गोशित करते हैं, पाकिस्तान में करते हैं, चीन में करते हैं, इस्राइल में करते हैं, एरोपियन यूनियन में करते हैं और UN Security Council के रेजूलिशन 1267 और 1333 के तहट UN भी गोशित करते हैं और मुझे नहीं मालूम पड़ता कि हमें क्या डर पड़ा है मन करते हैं, और दुरोपियों की बात कम से कम Congress के मित्र न करे तो अच्छा है, क्योंकि दुरोपियों क्या उनका जो इतियास है, मैं कहने जाऊंगा तो साथ तरिक तक मेरा भासंट चालू रहेगा, मगर दुरो जन्सी की याग दिलाना नहीं चाहता है, क्या किया था हिमर जन्सी, देश के सभी के सभी अख़बारों पर ताले, दूर दर्शन सरकार का सारे गमग गाता था, और सारे के सारे निता जहल के अंदर 19 मेने तक किसी को कोई लोगतंत्र देश के अंदर रहा नहीं था, और नाजी इलाबाद हाई कोट ने तक कालिन प्रदान मंत्री के इलेक्शन को रद करकर उनको प्रदान मंत्री न रहने के लिए बात देखिया था, इसलिए दुरुपयों किया था, और आप हमें दुरुपयों की बात करे, अभी ये बासन किया, मानिया सदस्य दिगविजे सि जाए ठीक है, निकल जाए, तो मैं जवाब तो दूगा ही, आपको मालूमे सदन में किस तरह से बात होती है, मैंने आपको सीधा एड्रेस नहीं किया, मैं सभापती महदे के मध्यम से ही एड्रेस करा हूँ, और जवाब तो देना ही पढ़ेगा, और आपको सुनना भी पढ मानेवर उन्होंने कहा कि एनाइए के टीन केस के अंदर ही सजा नहीं क्यों नहीं हुई बला मैं बताना चाहता हूं इस सदन को क्यों नहीं हुई एक तीनों मामलों में पॉलिटिकल वेंडेटा के आधार पर एक धर्म अविस्वेश को अतंकवाद के साथ जोडने का प्रयास मैं बताता हूं मानेवर इस प्रेस ने पार में नहीं जाएक है यह समझोता एक पर मैंने आगे कहा था यहाँ पर समझोता एक्सपरेस समझोता एक्सपरस में पहले कोई आरोपी पकड़े गए बाद में अचानक लगा कि चुनाव साथ में आता है कुछ शंस्थाओं पर आ ओररोफ लगाना है आतांक बाद को एक कल़र से पेंट करना है तो समझोता एक्सपेस के पकड़े गए लोगों को छोड़ा और नकली मामला बना कर समझोता एक्सप्रेस के आरोपियों को पकड़ने का काम किया मानेवर यह कह रहे हैं कि क्यों छूट गए कौट का जज्जमेंट जरा पढ़ लिजे क्यों छूट गए क्योंकि अना यह कोई साक्स खड़ा नहीं कर सकी और आप कहोगे कि हमने सत्ता में आकर करा मैं यह भी मामला स्पष्ट कर देदा चाहता हूं मानेवर समझोता एक्सप्रेस का चार सीट दो जार तेरा में हुआ दो जार बारा में हुआ पूरत चार सीट बारा जुन दो जार तेरा में हुआ हमने तो सिर्फ आर्गिमेंट्स करें साक से तो चार सीट के अंदर रख दिया आपनी जांच पूरी कर दी और वो जांच के अंदर जज को भी कुछ नहीं मिला तब जाकर बरी हुए है जवाब तो आपको देना है मानेवर उनको देना है जो आरोपाद लगा रहे हैं कि ए आरोपी अगर लिर्दोस्त तो बम-दमाका करने वाले को क्यों छोड़ दिया गया है किसका गुना है चोडने का काम किस ने किया किस ने पोलिटिकल एज़ंडा ले गए इसी तरह से मक्का मस्ज़ित का भी चार सीट हमने नहीं किया साथ चार सीट उनी के समय में हुआ है और अरग्यूमेंट भी उनी के समय में हुए मनेवर आप किसी को भी कोई आरोग करते हैं तब कम से कम इसके पीछे बेग्राउंड क्या है अगर सोच लेते तो आज मुझे लगता है कि ये बात उनको कहने का मौका नहीं मिलता है। अगर 2009 में यासिन भटकल को टेरिस्ट घोसित कर दिया होता तो देश के सारे पूलिस टेशनों में सारी एजन्सियों में उसका फोटो भी हो होता फिंगर फ्रिंट्स भी होते और पूरी डिटेल होती और यासिन भटकल वही कलकत्या की पुलिस से एनाईय की जद में आ गया होता। मन्यवर ये जो हम घोसना करकर आए इसमें हुमन डाइट का भी कुछ लोगोंने सवाल उठाए कुछ सदस्योंने सवाल उठाए कि बे किसी भी व्यक्ति को आप आतंकवादी घोसित कर दोगे बात में कैया ऐसा नहीं है। इसके लिए अपिल के लिए सरकार की कमीटी बननी है। एक दलिलाई सरकार की कमीटी तो आपकी ढ्रॉइंग रूम कमीटी है। मैं बताना चाहता हूँ इन नरेंद्र मोधी की सरकार है कॉंग्रेस की सरकार नहीं है हमारे यहां सरकारी कमिट्य आच्छे तरिके से काम कोते हैं फिर भी फिर भी इसके बाद रिव्यू कमिट्य इसमें अपील होती है इसके चैर्मेन हाइकोर्ट के सेवा निवरूत जज या मुखे नयदिस होते हैं और यह रिव्यू कमिट्य इसके खिलाप अपील हो सकती है और उसके बाद में हाइकोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में अपील होती है तो गोसीत कर दिया इसका मतलब यह नहीं है कि अंतिम ठपा लग गया किसी के मानव अधिकार का उलंगर नहीं होने वाला है चार स्टेज पर इसकी स्कूटिनी का पुपोविजन हम मानेवर लेकर आये हैं और इसलिए मैं कहना चाहता हूं इस पर किसी के ने संकार रखने की जरूरत में है मानेवर सरकारी एजन्सियों के इतनी सारी सक्तिया देना इसका पॉलिटिकल दूरूपयोग कपी सदस्यों ने इसकी संक्या व्यक्त करी है इसके अंदर यो पिय में मैं जो संसोधन लेकर आये हूं मानेवर उसमें आतांकवादी कब गोसित कर सकते इसकी व्याख्या कि ऐसा आई नहीं है कि किसी को कर दे माने सदस्य दीग वीजय सिंग ने कहा कि मुझे ही गोसित कर कहां यह है रेकोर्ड पर मैं आपके माध्यम से उनको कहता हूं मैं आस्वस्त करता हूं अगर कुछ नहीं करोगे तो कुछ नहीं होगा इन्हों नहीं माने वार उन्हों नहीं कहा कि सबसे पहले उजोरी कर देंगे आप सुनिय अब सुनने का समय सब्सक्राइब नहीं और तो भापति मा ओगे उन्हों नहीं तो डिस्तरभ और नहीं किया कि यर्वड नहीं किया है पहा उन्होंने का हूँ सभापती महोद है चैर में बैठे तो उन्होंने का कि गुरू मंत्री आस्वस्त करें तो मैंने कर दिया उनको आस्वस्त इसमें बुरा लगने का कोई कारण नहीं है आतंकवादी कम गोशित होना चाहिए आतंकवादी काम करता है या उसको भाग इसम संस्थाओं में घोसित आतंकवादी संस्थाओं में सनलिप्ट है मुझे लगता है चार जो बिंदू तै किये गए है इसकी परीगी के अंदर ही एक आतंकवादी घोसित करने की प्रक्रिया होने वाली है और उसमें मुझे लगता है किसी को आपती नहीं होनी चाहिए मनने सभापती महोदे और एक सवाल जो आया है कि इस प्रकार के कानूनों का दूरुपयोग होता है मैं बड़ी विन्नम्रता के साथ मनेवर आपके माध्यम से पूरे सदन को बताना चाहता हूं मैं तो एमेंडमेंड लेकर आया हूं ये कानून लेकर में नहीं आया है और समय के साथ साथ आतंकवादी संस्थाए जितनी आगे बढ़ी है वो दो कदम आगे बढ़ती है तो हमारी एजंचियों ने मानने वर चार कदम आगे बढ़ना पड़ेगा तभी आतंकवाद रूपे हमारी एजंचियों को हमने मजबूत कर यह कानून में लेकर नहीं आया है कानून 1967 में मानेवर किसकी सरकार थी कॉंग्रेस की 2004 में पहला एमेंडमेंट आया किसकी सरकार थी कॉंग्रेस की 2008 में दूसरा एमेंडमेंडमेंट आया किसकी सरकार थी कॉंग्रेस की 2013 में तीसरा एमेंडमेंट आया, किसकी सरकार्थी, कॉंग्रेस की, और उस वक्त यह सारे लोग यहां बैठते थे साथ, सारे लोग प्रेजरी बेंच पर थे, लंबे-लंबे भासन है, एक एक गंटे के भासन है, 40-40 पुरुष्ट के भासन है, इसके पक्स में, वहां जाते ही, नज प्रेजर भी बदल गई, भासन भी बदल गए, ऐसा क्यासे चलता है मानेवर, हमने तो, हमने तो 2004 में भी समर्थन किया था, 8 में भी किया था, 13 में भी किया था, और आज ले कर गया, आतंकवाद के खिलाब, जो जो कण, कठोर कानून लाते हैं, जो भी सरकार लाते हैं, मा वो नहीं होते हो खिलाफ होते हैं तो इंसानियत के खिलाफ होते हैं इसके लड़ने के लिए जो भी कठोर कानून लेकर आता है उसका हमने समर्थन करना थी मने वर एक मत यहार काफी सदस्वों के द्वारा रखी गई कि स्टेट पूलिस भी इस्तेमाल करती है और निये भी करती है स्टेट पूलिस के अंदर स्टेट पूलिस के एक्ट के अंदर आयो ही आमतोर पर जो होता है वो पूरी चानबिन करता है पूरे पूछताज करता है चालान भी होता है करता है कॉर्ट में पेज भी हो करता है और सारी चीज आई होती है और वो पी आई कक्सा का अधिकारी होता है इसलिए इसमें SP का प्रोविजन रखा गया है जहां तक NIA का सवाल है हमने वर, NIA एक विशीष्ट रुख से बनाये गया है कारियरबल है, स्रीची दमबरम साब गुरू मंत्री थे तब बनाया गया और इसकी एक administrative hierarchy तई की गई, administrative hierarchy के अंदर जो investigation के अंदर जवाब आते हैं, जो साक्स आते हैं, ये सारी चीजों को SP लेवल पर, डिवा SP लेवल पर रिव्यू होता है, अन्ततों गत्वा आईजी और डायरेक्ट एनाये के लेवल पर भी रिव्यू होता है, और उसके बाद में चलान कोड के सामने जाता है, तो जो state police है, इसके काम करने के नियम और मा मान अंकर लगें, और माननेवर तकलीप क्या होती है, जो NIA को दिक्कत क्या आती है, वो भी मैं सदन के सामने रखना चाहता हूँ, 298 केस है, करीब 30 के आसपास SP है, मुझे एकजेट आकडा, मालूम नहीं है, एकाद दो इधर उधर हो सकता है, 30 के आसपास SP है, चलान करने तक जब NIA नई बनी तब तक तो ठीक था, अब केस कोर्ट में आ दे, जो आयो होता है, उसने कोर्ट में उपस्तित रहना पड़ता है मानेवर, और 30 SP जो है मानेवर, वो पूरे देश में बिखरी हुई कोर्टों के अंदर उपस्तित होनों में दिक्कत आती है, इसलिए ये PI कक्सा के अधिकारी को एह अधिकार दिया है, परन्तु जो महतोपूर फैसले है, NIA की review meeting के अंदर भी ही होते है, NIA ने इस प्रकार का अपना एक administrative खाकार तेयार के है, इसके अंदर होता है, तो मुझे लगता है कि इसको, इससे कोई dilution investigation के अंदर होने की संभावना बहुत कम है, एक सब चीजों का जवाब दूगा, संभावना बहुत कम है, और माने वर इससे ये amendment करने से case चलने की घती में काफी बढ़ोतरी हो, दूद घती से case चल पाएंगे, क्योंकि PI उपलब्द होते हैं, 30 SP, इतने सारे राज्यों में उपलब्द होना असंभाव है day to day hearing के दूसरा आया कि भई, आप NIA के डीजी को अधिकार दे रहे हो, स्टेट के डीजी को अधिकार छिल कर, स्टेट के डीजी का किसी ने अधिकार ने चिल कर, स्टेट पुलिस जीस, UAPA के case को जांच करिए, उसमें स्टेट पुलिस के पासी है, और NIA जो जांच करती है, आप जब अपने हाथ में लेती है तब स्टेट के चीप सेक्रेटरी और डीजी पी को सूचित करती है केस हम ले रहे है कि यह अंतराज्यय कक्सा का केस है, अंतराश्टिय कक्सा का केस है, जब सिदंबरम साब भी लेकर आय थे तब उन्होंने अच्छे से इसको एक्स्प्लें कि डीजी का संपति की जबती के लिए परमिशन लेना इसलिए अनुचु थे माने वर कि पूरे फैक्ट तो इनके पास होते हैं पूरे फैक्ट इनके पास होते हैं स्टेट पूलिस को पूरी इन्वेस्टिगरसन की मालूमाती नहीं है और अब इस प्रकार की भी संपतिया हु हुए कि डिमेट अकाउंट में शेर पड़े हैं अन्य इलेक्ट्रोनिक प्रकार के सुना भी रखते हैं बाकी सारी चीज़ें भी रखते हैं और प्रस्ट नपुजेगे और ये उनकी जो संपत्या पड़िये इसमें जरासी भी देरी होती है तो संपती ट्रांसपर करने का संभावना पूरी की पूरी रहती है इसलिए निये में भी डीजी कक्षा के अधिकारी होते हैं और देश के सिनियर मोस आट दस डीजी में से सिनियर व्यक्ति को वहाँ बनाया जाता है तो मुझे लगता है इस पर किसी ने आसंका करने की जरूरत नहीं है मनेवर अंति में मैं इतना ही कहना चाहता हूं कि ये कानून अगर हम एक मत के साथ यहां से प्रारित करते हैं लोकसभा में भी कुछ 5-6 सदस से सोड़ कर सपने सम अमर्धन किया है तो विश्व भर के अंदर हमारी एजनसी के लिए अच्छा संदेश जाएगा और विश्व भर के आतंकवादियों के अंदर भी एनाईय की धमक बड़ेगी हमारे कानून की धमक बड़ेगी और कम से कम आतंकवाद जैसे मुद्दे पर भी ये सदन एक मत ह अच्छा इसा एक संदेश जान से मुझा लगता है आतंकवाद के खिलाब की लगएं में बहुत समझेब इतरा लग को नहीं मिदे नाट वाल शुटर चेदमबरम मिस्टमबरम इन एक तक्रम और पर दूजए और पर दिश्व भर शून पर गर डिएट पिर टन प्र आप् Let me make it absolutely clear on behalf of the Congress Party, we are not opposing all the provisions of this amending bill. We are accepting most of the provisions. We are opposing only two provisions, Clause 5 and Clause 6. And why we are opposing also, I explain, and I wish the Honorable Prime Minister will clarify that. When you want to name an individual, at when will you name the individual, at what stage will you name an individual? Because the section says, if the central government believes he is involved in terrorism, what is the stage when you two will name him? If you clarify that, at what stage, we may reconsider our position. But the Act is unclear about it. It can name any time. And therefore, we are opposing all the provisions. Minister, to respond to this, what stage? I am saying to you, I am saying to you, चुटाने के बाद ही करेंगे मगर वो व्यक्ति को आपरेट ही नहीं कर रहा है तो फिर हमारे पास कोई और रास्ता नहीं बनता है सरकम्टेंशल एविडेंस इस और बाखी के स्टेटमेंट्स को देखते हुए इस पर नहीं करना पर है एक स्परश्टी करन चाहता हूँ